बलिया लोकसभा सीट के चुनाव में हाल ही के घटनाक्रमों के कारण उल्लेखनीय ध्यान आकर्षित किया है। पूर्व उम्मीदवार कैप्टन वैभव सिंह ने हाल ही में बलिया में भाजपा उम्मीदवार नीरज शेखर को अपना समर्थन देने के लिए राज्य परिवहन मंत्री दयाशंकर सिंह से मुलाकात की। इस समर्थन से क्षेत्र में भाजपा की संभावनाओं को काफ़ी बढ़ावा मिला है। कैप्टन वैभव सिंह के भाजपा के साथ जुड़ने से ऐसा प्रतीत होता है कि युवाओं और क्षत्रियों का समर्थन अब बड़े पैमाने पर पार्टी के पक्ष में है। इस समर्थन के बाद दयाशंकर सिंह और वैभव सिंह दोनों के बयान इस विकास के महत्व पर और प्रकाश डालते हैं।
आ, मुझे ये आश्वासन मिला है कि बलिया में जितना विकास हुआ है और उससे और ज़्यादा अब होने वाला है और जितना भी अभी तक मंत्री जी ने किया है, मोदी जी ने किया है बलिया के लिए, रोज़गार भी उन्होंने कहा है कि सबको मिलेगा। ठीक है, अभी तक जितना भी था, जितना भी विकास हुआ है बलिया में, इसी दौर में हुआ है। इससे पहले आप लोगों ने विकास नहीं देखा था बलिया में। जो जो भी दौर हुआ है वो योगी जी और मोदी जी के ही समय में हुआ है। और मंत्री जी ने वहाँ खास करके जहाँ तक भी हो विकास के लिए जितने भी इन्हें कदम उठाने पड़े इन्होंने पूरे उठाए हैं। और मुझे सिर्फ इस विकास और वैभव की लड़ाई बलिया में दिखानी है और मैं इसलिए पूरी समर्थन के साथ इस समय बीजेपी के जो हमारे प्रत्याशी हैं माननीय नीरज शेखर जी, उनको पूर्ण समर्थन दे रहा हूं और उनके साथ ही इस विकास के दौर में आप लोग से भी बोलता हूं कि आप भी उनके साथ कदम से कदम मिला के चलें और भारी बहुमत से इस बार विकास की लड़ाई को पूर्ण बहुमत दिला के बलिया से विजय बनाएं।